हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, ज़बरदस्त होंगे। बहुत सारे बच्चे लगातार बोल रहे थे कि सर SSC GD पर थोड़ा सा मोटिवेशन, थोड़ी सी चीज़ें और मिल जाती, थोड़ा जोश सा आ जाता फॉर्म से पहले ही। तो आज लगभग आपकी ऐसी ही वीडियो रहने वाली है। और एक नोटिफिकेशन जो SSC GD के नाम से चल रहा है वो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें वैकेंसीज़ का भी जिक्र है, फॉर्म की डेट का भी जिक्र है, एग्ज़ाम की डेट का भी जिक्र है, और जो बिल्कुल सही है दोनों चीज़ें, एग्ज़ाम डेट भी, फॉर्म डेट भी। अब बच्चों उस पर हम बातें करेंगे क्या वो सही है। अगर उसमें एग्ज़ाम डेट फॉर्म डेट सही है तो वैकेंसी डिटेल भी सही होंगी, क्योंकि उसने तो वैकेंसी भी बता दी है। और बच्चों वैकेंसी का हमें इंतज़ार करना पड़ता है कब तक, या तो कोई आरटीआई में खुद SSC जवाब दे दे। अब आरटीआई का रिप्लाई वो किसी का भी नहीं कर रहे हैं। आरटीआई हमने भी डाली हुई है, आरटीआई और बहुत सारे बच्चों ने डाली हुई है कि SSC GD में वैकेंसीज कितनी हैं। उनका जवाब ये होता है कि नोटिफिकेशन आने पर पता चल जाएगा, यही जवाब है। अभी तक हमें भी क्लियर नहीं, ये उनकी क्लैरिटी है बच्चों। कुल मिलाकर के कि उनका कहना है कि 24 नवंबर से पहले, यानी फॉर्म जिस दिन आएंगे उससे पहले पता लगाना वैकेंसी नामुमकिन है, उनका कहना ये है। लेकिन फिर भी एक नोटिस ऐसा हो जाता है जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि पिछहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ वैकेंसी, जो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। तो क्या ये सही है? क्योंकि बहुत सारी चीज़ें सही दिख रही हैं उसमें। अच्छा, पहले मैं आपको एक बात बता दूं इस बीच में ही कि भाई हाँ, आपको पता होगा कि आर डब्ल्यू टीम ने बहुत पहले जब हम 5 मिलियन पे मेरठ जा रहे थे ना बच्चों के बीच, तभी हमारे मुंह से निकल गया था कि भाई हम प्रयागराज के बच्चों के बहुत कमेंट आ रहे थे, तभी हमने बोल दिया था कि भाई प्रयागराज अब 1 करोड़ होने पे आएंगे, यानी 10 मिलियन जिस दिन हो जाएंगे उस दिन प्रयागराज आएंगे। तो उस समय आ गया है बच्चों कि 10 मिलियन पर हम प्रयागराज जा रहे हैं। डेट भी हम लोगों ने फिक्स कर ली है, डेट भी, एक फ़ोन आ रहा है बच्चों, मैं इसको काट देता हूँ, बस काट देना यार, अब कोई आए तो। तो ये डेट भी हमने फिक्स कर ली है 25 नवंबर सुबह 11 बजे, ठीक है। तो 11 बजे जो है हम लोग वहाँ मिलेंगे, पूरी टीम, आप लोगों का इंतज़ार रहेगा। जो भी वहाँ के आसपास के बच्चे हैं, कुछ बच्चे वाराणसी से भी आएंगे, कुछ बच्चे आसपास के डिस्ट्रिक्ट से आ ही जाते हैं। तो major Ranjit Singh sports complex KP ground के नाम से ये फेमस है, यहाँ पर अपनी टीम मिल रही है। चलो बात कर लेते हैं वापस से SSC GD के ऊपर। अब अगर हम देखें बच्चों, अगर आप प्रयागराज के आसपास के हैं तभी ट्राई करें, बाकी ये ज़रूरी नहीं है कोई बच्चा पता चला कि वो तो एमपी से ही वहाँ पहुँच गया, नहीं, हो सकता है आपके उधर भी जल्द कुछ चक्कर लगें, ठीक है। हाँ देखिए SSC GD के जो फॉर्म है वो आ रहे हैं 24 नवंबर से, ये एकदम क्लियर है, क्लियर कट है। 24 नवंबर पड़ रहा होगा फ्राइडे का। बच्चों फ्राइडे में जो भी नोटिफिकेशन आते हैं वो रात तक आते हैं, तो हो सकता है ये रात में आए या सैटरडे में सुबह में भी देखने को मिले। तो अगर एक दो दिन लेट हो जाए तो परेशान मत होना, ऐसा होता रहा है पहले भी। हालांकि ये बहुत बड़ी भर्ती है, बहुत बड़े फॉर्म है, उनकी तैयारी पहले से चल रही होंगी, तो मुझे लगता है कि ये टाइम पे आएगा, और फिर भी ये उम्मीद कर सकते हो कि दो तीन दिन लेट हो सकता है। एग्जाम डेट 20 फरवरी से ही रहने वाली है, ये पहले ही अनाउंस हो चुका है कि 20 फरवरी से लेकर मार्च तक एग्जाम आपके चलने वाले हैं। और बच्चों आपको मालूम होगा ये SSC GD 2024 नाम दिया है इन्होंने, 2023 नाम किसी भर्ती का नहीं है। 22 वाली जो चल रही थी जिसकी ज्वाइनिंग हो चुकी है उनका नाम 22 था, 23 नाम किसी का नहीं है, इसका नाम 24 दे दिया है, जो आ रही है 23 में ही। और जो अगली वैकेंसी आने वाली जीडी की वो भी अगस्त में दे दी है, पच्चीस, 2025 नाम दिया है उसको। अब ऐसा कोई ना सोचे कि सर ये तो वही वैकेंसी है, यानी यही तो पीछे नहीं हटा दी है जो नए कैलेंडर में, नहीं, ये भी अपनी जगह आएगी, वो भी अपनी जगह आएगी, क्योंकि उसका नाम 2025 रखा गया है, ये 2024 रखा गया है। ये दोनों ही कैलेंडर में मौजूद है। अपडेटेड कैलेंडर में सिर्फ वो है क्योंकि वो अपडेटेड है, पुरानी चीजें उसमें नहीं है, ठीक है। तो उसमें कोई कंफ्यूजन किसी को नहीं होना चाहिए। अब बात आती है कि सर वैकेंसीज कितना है। बच्चों बता दूं इस बात को भी कि वैकेंसीज उसी दिन आउट होती हैं जिस दिन फॉर्म आते हैं। अब अगर आप अनऑफिशियली देखना चाहोगे कि भाई ये एक नोटिफिकेशन है जिसके बारे में वीडियो बना रहा हूं आपको सचेत करने के लिए, क्योंकि कुछ असामाजिक तत्व होते हैं, बैड एलिमेंट्स बच्चे होते हैं, जो बच्चे के बड़े भी हो सकते हैं, वो इंटरनेट पे बैठा हुआ कोई शख्स हो सकता है जो आपको जस्ट कंफ्यूज करेगा और आपके दिमाग में डाउट्स डालेगा। तो वो वाला काम किसी ने किया है और इसमें साफ लिख दिया कि फॉर्म 24 नवंबर को आ रहे हैं, 28/12 लास्ट डेट है, यही होने भी वाला है, यही होगी डेट, ठीक है। और इसने schedule of computer based exam भी फरवरी दे दिया है। और बच्चों सबसे बड़ी बात, इसने तो वैकेंसी भी भर दी है आपकी। अब आप देखो इसने तो वैकेंसी भी बता डाली है कि बीएसएफ में आपकी सत्ताईस हज़ार आठ सौ पिछहत्तर हैं, सीआईएसएफ में आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे हैं, और ये लास्ट टोटल बता दिया। देखिए एसएसएफ की भी अच्छी खासी बता दी, काश यही आ जाएं, पाँच सौ तिरासी हैं, तो टोटल पिछहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ, और जोड़ भी उसने सही बना रखा है बिल्कुल ठीक है। तो पिछहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ वैकेंसीज, ये बिल्कुल पिछली में एडिट वेडिट करके बड़ा तबीयत से एडिट किया है उसने इस नोटिफिकेशन को। बच्चों अब आप कहो सर ये तबीयत से क्यों लग रहा है, ये तो सही सा लग रहा है सब कुछ, ये गलत कहाँ है? अब एक बात बताओ, अगर ssc इस नोटिफिकेशन को निकालेगी तो क्या ये लिखना भूल जाएगी कि 2023 लिखना है 2024 लिखना है? यहाँ भाई ये भर्ती ही 2024 की है तो 2023 का मतलब ही क्या है? अब वो बस गलती इतनी ही कर गया, वरना हो सकता है मैं भी डाउट में, हालांकि और भी गलतियां हैं इसमें, मैं तो नहीं आता डाउट में, पर बच्चों को पकड़ में आ जाती, ठीक है। तो ये पूरी तरह से बच्चों इसको फेक मानिए, फेक है, ये एकदम फेक है। तो आपका इसका मतलब एक जो खुशखबरी आपके मन में थी पिछहत्तर हजार भर्ती वाली, वो तो दुखी खबरी में चले गए आप। हाँ ये जरूर है कि पिछहत्तर हजार प्लस आ रही थी सर, ये अच्छी खबर थी, हमें खुशी होने ले दे देते थोड़ी देर। तो भाई ये पिछहत्तर हजार एकदम गलत खबर है। क्या पिछहत्तर हजार नहीं आएंगी तो सर कितना आएंगी? बच्चों ये हमेशा आपने देखा होगा 2022 में भी अखबारों में छप गया अस्सी हजार वैकेंसीज आई थी, फिर कितनी? मात्र जो शुरुआत में देखोगे ना वो छब्बीस हजार वैकेंसी आई थी, हालांकि तीन बार वैकेंसीज बढ़ी और वो फिफ्टी थाउजेंड पार कर गई, तीन चार बार बढ़ी है पिछली बार जीडी की वैकेंसीज। तो चलिए वो तो भाई अब उसके लिए तो क्या ही कह सकते हैं, हम वापसी अपनी बात पे आते हैं। तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं वैकेंसीज अभी क्लियर नहीं है, और अगर आप उम्मीद कर सकते हो तो इतना तय है कि थर्टी थाउजेंड से प्लस आएंगी। अब वो कितनी भी हो सकती हैं, सिक्सटी थाउजेंड के बीच, ये एक चांस है जो लग रहा है, ठीक है। इसके बीच कोई नंबर मेरे पास भी क्लियर नहीं है। अगर आप कहो सर इससे कम आ गई तो जरूर बढ़ेंगी, इससे चालीस आ गई तो भी बढ़ने के चांस हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं जो आ गई वही फिक्स रहती है, नहीं। SSC GD की वैकेंसीज ये डिपार्टमेंट से डेटा मांगते हैं और डिपार्टमेंट कभी कभी टाइम पे नहीं दे पाता तो वो उसका अपडेट नहीं करते, बाद में अपडेट करते रहते हैं। पर बच्चों अगर आप 2021 वाली वैकेंसी देखो, शुरुआत में पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर आई थी और लास्ट तक भी पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर ही रही, वो नहीं बढ़ी। तो ऐसा भी नहीं है कि हमेशा बढ़ती ही है।
ठीक है, चलो तो ये मैं आपको ये सारी चीजें बता रहा हूं ताकि आप लोग किसी के बहकावे में, किसी फेक नोटिस पे रिलाई ना करें। अब कैसे तैयारी करें भाई, इस बात को भी आप हमसे जरूर जानना चाहोगे। ये मैंने वही फेक नोटिफिकेशन का ही उसका स्क्रीनशॉट लेके दिखा रहा हूँ। चलिए अब बच्चे थोड़ा सा SSC GD के अगर बच्चे हो तो थोड़ा सा सीरियस हो जाने का समय है इस समय, क्योंकि यही समय है, सही समय है तैयारी करने का। बच्चों आप सबको मालूम होगा कि यार भर्ती जरूर 2025 की हमारे सामने है, पर 2025 की वही बच्चा देखेगा, वही बच्चा सोचेगा जिसको अपना ये डाउट होगा कि 2024 में तो मैं लग ही नहीं पाऊंगा, वही खुश होगा। आपको खुश ही नहीं होना चाहिए था 2025 का सुन के, इसका मतलब आप अपने आप पे डाउट करते हो। ठीक है भाई, मैं खुश हो सकता हूं, मेरा स्टाफ खुश हो सकता है और मेरे जैसे दो चार और यूट्यूबर भी खुश हो सकते हैं, क्योंकि हमें तो और बच्चों को लगाने का मौका मिलेगा। ठीक है, लगाने का ही क्यों, कमाने का भी मौका मिलेगा। ठीक है, मैं तो इसलिए भी खुश हो सकता हूँ भाई ठीक है भाई, मुझे पे दो चार पैसे आएंगे, मेरे स्टाफ का और काम चल जाएगा, मैं तो इसलिए। लेकिन आप क्यों खुश हो ये समझ में नहीं आता। इसका मतलब आपको 2024 में लगना ही नहीं है, आपको तो 25 में लगना है। तो भाई साहब ये खुशी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए कि भाई 25 की वैकेंसी आ गई अनाउंस। भाई आपका सीधा और एक ही ध्येय होना चाहिए कि 2024 वाली वैकेंसीज मेरे सामने है, 24 नवंबर आने वाला है, इसमें चाहे 30,000 आए सर या 60,000 आए, मुझे तो एक पोस्ट अपनी क्लियर करनी है। मैं इसमें बहुत ज़्यादा नहीं सोच रहा हूं क्योंकि मैं सिर्फ मेहनत कर रहा हूं। और वास्तव में जिनको लगना है, जिसको फाइनली सेलेक्ट होना है, वो इस समय सिर्फ मेहनत कर रहा है। वो ये नहीं देख रहा है कि कब वैकेंसी आएंगी और कितनी आएंगी। कितनी का इंतजार सिर्फ वो करता है जिसको अपनी सफलता पर डाउट होता है। ठीक है, क्योंकि कितनी यार, अगर ये सोचने भी लगूं, मैं परेशान हूं सोच सोच के, यूट्यूब पर सर्च करूं कितनी आएंगी, तो भाई पहली बात तो अभी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। दूसरा, अगर वो आएंगी भी 24 तारीख को कितनी भी, क्या मैं इसको सोच सोच कर वीडियो देख देख कर उसको कम ज्यादा करवा सकता हूं क्या? वो मेरे हाथ की बात नहीं है। और जब आपके हाथ की बात नहीं है तो आप उस चक्कर में पड़े क्यों हो? आपका तो सिर्फ एक काम होना चाहिए कि मेरे को तैयारी करनी है, और तैयारी कहां से करनी है, कैसे करनी है, ये आप ही पर डिपेंड करता है ना बच्चों। कि तैयारी गाइड करने वाले हम लोग हैं, डिसाइड करने वाले आप ही लोग हो। ठीक है, आप जो भी जहां से भी जिस पे भी भरोसा करते हो, आप प्लीज उससे पढ़ने लग जाओ।
क्या अभी से पढ़ा, पढ़ाई करें SSC GD के लिए और फरवरी में एग्जाम है, क्या अभी भी क्लियर हो सकता है? जी बिल्कुल, आपकी अपनी अपनी क्षमताएं हैं पढ़ने की। अगर आप अपनी क्षमता के अनुसार पढ़ते हो और वास्तव में पुरजोर कोशिश करते हो तो अभी से भी निकलेगा और बहुत सारे बच्चे निकालेंगे भी। ठीक है, ये जरूरी नहीं भाई, देखिए जब जा, जब जागो तब सवेरा, लेकिन वो सवेरा ऐसा हो कि उसमें जी जान लग जाए और चार चांद लग जाए आपके भविष्य को। तो आप इस चिंता में बिल्कुल मत रहो कि पता नहीं मैं अब से पढ़ूंगा तो होगा या नहीं होगा। अगर आपने एक सही सिलेक्शन लिया है कि भाई मुझे यहां से पढ़ना है और मैं यहीं से पढ़ूंगा और अब मैं पढ़ना शुरू कर देता हूं बिना ये डाउट किए कि ये मास्टर जो पढ़ा रहा है ये एग्जाम में आएगा या नहीं आएगा, वो वाला तो दूसरी चीज पढ़ा रहा है, वो वाला तीसरी पढ़ा रहा है, मैं किसका पढ़ूं, इसका पढ़ूं या उसका पढ़ूं या तीसरे का पढ़ूं। ऐसा सिर्फ वो बच्चा सोच रहा होता है जिसको सेलेक्ट नहीं होना। सेलेक्ट होने वाला तो अब तक अपना ये दिमाग बना चुका है और पढ़ रहा है कि मुझे इसी से पढ़ना है। और बच्चों मैं गारंटी देता हूं, इस बात को नोट भी कर लेना और किसी सेलेक्टेड स्टूडेंट से पूछ भी लेना कि भाई एक बार कोई भी जो सेलेक्टेड स्टूडेंट है वो आपको बता देगा कि हाँ एक बार आपको भरोसा किसी न किसी पे करना ही पड़ेगा और उससे पढ़ना ही पड़ेगा। भटकते रहने से सिलेक्शन होगा ही नहीं, शक करते रहने से सिलेक्शन होगा ही नहीं। ये जरूर है अपना गुरु चुनने में टाइम ले लो कि भाई इसका समझ में आ रहा है या मुझे उसका अच्छा समझ में आ रहा है या तीसरे का अच्छा समझ में आ रहा है, लेकिन जब समझ में आने लग जाए फिर उससे पढ़ने में पूरी जान झोंक दो कि मुझे अब सब कुछ इससे पढ़ना है। लेकिन ध्यान रहे कि भाई वो उसकी बातों से आपको ये लगे या उसका पिछला ट्रैक रिकॉर्ड देख लेना कि वो आपको बीच मझधार में तो नहीं छोड़ के चला जाएगा जिस पे आपने पूरा जो है पढ़ना शुरू किया है। ठीक है, आप ये ट्रैक रिकॉर्ड देखकर अगर ऑनलाइन पर भरोसा नहीं होता तो इन चीजों को देखा करो बस। ठीक है, ऑनलाइन एक बेस्ट पढ़ाई है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बच्चा यही तो भाई ऑनलाइन के अध्यापक भी तो ऐसे ही हो सकते हैं ना, कुछ अच्छे लोग भी होते हैं, कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो सिर्फ टाइम पास करने आए हैं। ठीक है, कि आपका काम शुरू किया, बीच मझधार में छोड़ दिया, ठीक है बच्चे नहीं यार अब मैं क्यों पढ़ाऊं, तो आपने चुन रखा है उनको, तो आपकी नैया वैसे ही डूब गई है। ठीक है, तो जिसके शब्दों पे आपको भरोसा लगे सिलेक्शन वही आपको दिला देगा, लेकिन पूरी तरह से ब्लाइंडली फॉलो कर लो, वो आपका सिलेक्शन दिला देगा, भटकने की फिर जरूरत नहीं है। ठीक है, और आप जानते हो आरडब्ल्यू के SSC GD में क्या किया है, कैसे रिजल्ट दिया है, सबको पता है। बच्चों मैं अपने जो SSC GD की शाम को हिंदी की क्लास लेता हूं उसमें भी मैं कह चुका हूं कि भाई देखिए 70 लाख फॉर्म आएंगे इस भर्ती में।
और पचास हजार भी मैंने मान लिया हूं वैकेंसी आएंगी, साढ़े उनहत्तर लाख को फिर बेरोजगार रहना है। और मैं खुद सोच के देखो कि यार मेरे पास मान लीजिए डेढ़ लाख एडमिशन है इस बैच में, तो और पचास हजार वैकेंसी है, तो एक लाख बच्चा तो मेरे पास ही मुझसे पढ़ के भी बेरोजगार रह जाएगा। तो फिर क्या करें भाई? देखिए कोर्स लेने से सिलेक्शन नहीं होता, मैं हमेशा बोलता हूं कि आपने कोर्स ले लिया अंकित भाटी का और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं। पढ़ने से सिलेक्शन होगा, कंटिन्यू पढ़ने से सिलेक्शन होगा, ब्लाइंडली फॉलो करने से सिलेक्शन होगा और बहुत मेहनत से पढ़ने से सिलेक्शन होगा, ठीक है। और जो आपको आपके अध्यापक बता रहे हैं, मेरे से भी अच्छे अच्छे अध्यापक अब आर डब्ल्यू ए में हैं आपके लिए, तो भाई अब जब वो पढ़ा रहे हैं और आप उनको ध्यान से पढ़ रहे हो तो कैसे सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि उनके पास तो बहुत अनुभव है SSC GD में बच्चों को भर्ती कराने का, ठीक है। एक एक अध्यापक डायमंड है यहाँ का, ये आपको मालूम भी होगा। तो बच्चे अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स के लिए बहुत सारी फ्री चीज भी हैं, बहुत सारी पेड चीज भी हैं। अगर आपको मैथ्स, मुझे लगता है देखिए रीजनिंग और हिंदी, ये दो सब्जेक्ट तो आपको यार फॉर्म आने से पहले क्लियर कर लेने चाहिए थे, मैंने पहले भी बोला था और ये कर भी लिए होंगे बहुत सारे बच्चों ने, ठीक है। ये दो सब्जेक्ट से सर मेरे को कोई टेंशन नहीं है, ऐसे बहुत सारे बच्चे कहने वाले मिल जाएंगे, लेकिन मैथ्स और जीएस में बच्चा हमेशा टेंस रहता है। हालांकि मैथ्स में भी बहुत सारा बच्चा कॉन्फिडेंट है कि मुझे इसमें भी टेंशन नहीं है, मेरी टेंशन सिर्फ जीएस है। तो मैं उन बच्चों को बता दूं कि जो मैथ्स में टेंशन ले रहे हैं, और बच्चों बिना मैथ्स के जीडी में सिलेक्शन, स्पेशली जो हिंदी भाषी वाले राज्य हैं उनमें सिलेक्शन नहीं हो सकता। तो मैं मैथ्स के लिए उन लोगों को बता दूं कि देखिए अगर आप एक डिसाइड कर लीजिए, हम लोगों में तीन लोग हैं इस चैनल पर जो SSC GD के लिए मैथ्स पढ़ा है, म-, दीपक भाटी सर, राहुल तेवतिया सर और खुद मैं। तीन लोगों ने SSC GD के लिए मैथ्स पढ़ा है और तीनों ने फ्री में फुल मटेरियल अपना प्रोवाइड करा रखा है यूट्यूब पर भी। जरूरी नहीं है कि आप पेड ही खरीदो, अगर आप दीपक भाटी सर से पढ़ना चाहते हो तो उनका पिछली साल जो बैच था, उन, अ, बैच का नाम मेरे को, अ, ध्यान नहीं आ रहा है, ठीक है, एक परिणाम बैच दिल्ली पुलिस का राहुल तेवतिया सर। अगर आपको राहुल तेवतिया सर से पढ़ना है तो ये नाम दिल्ली पुलिस जरूर है, लेकिन पूरा मटेरियल SSC GD का भी उतना ही काम आएगा। अगर आपको राहुल सर से पढ़ना है, दीपक सर का भी वो देख लेना उस बैच का नाम, दीपक सर, ठीक है, उनका भी एक बैच है ऑलरेडी जो SSC GD में पिछले परमवीर बैच।
आ गया मेरे नाम परमवीर बैच, यूट्यूब पर सर्च करोगे ना परमवीर बैच दीपक भाटी सर, तो किसी एक से पढ़ना, सबसे नहीं। और अगर आपको मुझसे पढ़ के देखना है तो भाई सूर्या बैच अंकित भाटी सर डाल देना। 85 वीडियोस हैं। आपका मैथ्स जिसको नहीं समझ में आता हो, मैं गारंटी दे सकता हूं कि भाई इनमें से एक टीचर से जिसको भी आप फॉलो कर लो, उसके पढ़ाने से समझ में आ जाएगा। कोई से, से भी पढ़ लेना। मैंने बता दिया कि यूट्यूब पे कैसे सर्च करना है इनको, और कंप्लीट प्लेलिस्ट को खत्म कर देना। भाई साहब मैथ्स वीक नहीं रह सकता, गारंटी है मेरी। ठीक है, चलो तो मैथ्स के लिए क्या एकदम रोज एक वीडियो पढ़ना शुरू कर दो, बहुत समय है आपके पास। और जो SSC GD की बुक दी है ना हमने मैथ्स की इस बार, तो उसको साथ में सॉल्व करते रहो। और फिर आप कहोगे सर उसमें बुक में ना कुछ क्वेश्चन रह जाते हैं, पहला चैप्टर पढ़ा, फिर पहले पूरा चैप्टर पढ़ना पहला, कि भाई चार वीडियो बने पहले चैप्टर में, चारों को देखना, उसके बाद बुक से सॉल्व करना। अब उनमें से हो सकता है कि भाई साठ सत्तर क्वेश्चन होंगे, सत्तर क्वेश्चन है मान लीजिए पहले चैप्टर में, सत्तर में से आपके दस नहीं हुए, साठ हो गए, मैं कहता हूं पंद्रह नहीं हुए, पचपन हो गए। उन पचपन को, पंद्रह को काट ही दो, उन पचपन को ही दो बार कर लो। सर वो पंद्रह में से नहीं आएगा क्या? भाई साहब मैं उनके लिए कह रहा हूं जिनका मैथ्स बहुत वीक है, अगर वो पंद्रह ना भी करे ना, पचपन ही कर ले सिर्फ, और ऐसा ही हर चैप्टर में, हर चैप्टर में यही होगा फिर उनके साथ। उन पंद्रह को बिल्कुल अपनी जिंदगी से निकाल दो, आप सत्तर में से पचपन वाला कॉन्सेप्ट अपना लो, आपके बीस में से पंद्रह होने से कोई नहीं रोक सकता। और आपका मैथ्स बहुत अच्छा भी है तो ये गारंटी तब भी नहीं है कि बीस में से बीस ही करके आओगे, क्योंकि वहां टाइम का बहुत खेल है बच्चों। ठीक है, मैं आपको एक गाइड कर रहा हूं बच्चों, बाकी सिलेक्शन का एक राह दिखा रहा हूं, बाकी ये बातें रोज नहीं बताऊंगा। अब आपको चूज करना है इनमें से, तो भाई कर लीजिए, ठीक है, वो आप ही का सिलेक्शन होगा। ठीक है, जरूरी नहीं कि भाई आप बैच से ही पढ़ें, ये खुद अपने आप में बैच है, खुद अपने। भाई मैथ्स थोड़ी ना अपडेट होता है यार, और ये कोई इतना पुराना मैथ्स थोड़ी हो गया, साल दो साल के अंदर क्या SSC GD ने सारी रूपरेखा बदल दी मैथ्स की? नहीं, तब भी वही क्वेश्चन आते थे, अब भी वही क्वेश्चन आ रहे हैं, देख लो पिछली बार का उठा के। ठीक है, तो उसकी चिंता तो मत करो। और रीजनिंग की तो राहुल शर्मा भाई इतनी शानदार पढ़ाते हैं, उनकी प्लेलिस्ट पढ़िए, संदीप सर से पढ़ना है तो उनकी प्लेलिस्ट पढ़े, जिससे पढ़ना है पढ़ लीजिए। हिंदी में आपको कोई टेंशन होनी ही नहीं चाहिए, हिंदी का प्रैक्टिस सेट कर लो और साथ में बुक रख लेना आरडब्ल्यू की, आपको पता ही है, इतना कर लेना हिंदी में, इससे ज्यादा कोई जरूरत नहीं है कि आपको बैच से ही पढ़ना हो। ठीक है, पर इस बार ग्रामर का अगर एक दो क्वेश्चन जो आ रहे हैं वो व्याकरण वाले, उनके लिए आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा हिंदी। अगर आप बीस में से बीस ही चाहते हो, पर आप अठारह पे संतुष्ट हो, तो ग्रामर को देखो ही मत, व्याकरण को देखो ही मत, पर देख लेना फिर भी थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि व्याकरण के वो चार पांच टॉपिक हैं और उनमें अगर देखोगे तो चार पांच ही वीडियो बनेंगे सही से।
उतना देख लोगे यार दो नंबर बढ़ जाएंगे, तो उनको छोड़ना मत, ठीक है। मैं अलग से भी लगवा दूंगा, यूट्यूब पे भी लगवा दूंगा उनकी क्लास, चिंता मत करिए। और जीएस के लिए बच्चों क्या करें, तो भाई देखिए सबसे बड़ा रामबाण तो थ्री पीएम का नवीन सर का प्रैक्टिस सेट है, ये वाला, प्लस इसके साथ आप एक स्टैटिक जीके की बुक है अपनी, स्टैटिक जीके की, अगर आपने ये कर ली है तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। अगर आपको ये पास आपके पास नहीं है, आपने SSC GD की बुक खरीदी है हमारी, तो वो तो अपने आप में सफिशियंट है, तो फिर स्टैटिक भी मत पढ़िए, SSC GD बुक पढ़ लीजिए, स्टैटिक और प्लस येलो बुक जो मात्र 200 पेज की है, जनरल जीके के लिए ये काफी है, स्टैटिक के लिए ये काफी है। जितना मैक्सिमम जीएस कोई कर सकता है वो इतने से हो जाएगा अगर आप कर सकते हो। ये छोटी छोटी सी बुक है, ज्यादा नहीं है, किया जा सकता है जीएस में इतना, ठीक है। बाकी क्लास के नोट्स अगर आपने पढ़ रहे हो कि सर इनको नहीं पढ़ना हमें, तो फिर इनकी जगह फिर क्लास नोट्स भी पढ़ सकते हो अगर आपने बैच लिया है तो। तो क्लास नोट्स प्लस थ्री पीएम का प्रैक्टिस सेट, इतने से भी हो जाएगा जीएस, ठीक है। पर स्टैटिक का एक अच्छा खासा रोल रहता है, बीस में से पिछली बार नौ नौ दस दस क्वेश्चन स्टैटिक के ही पूछ लिए, जीडी में इस बार भी रहेगा ये रोल, ठीक है। तो स्टैटिक को अच्छे से आपको कवर अप करना ही पड़ेगा। सफलता के बच्चों तीन सूत्र हैं, मैं आपसे फिर बोल रहा हूं कि ऑनलाइन क्लासेस पेड या फ्री, जहां से आपको कंफर्टेबल लगे। फ्री में आपको थोड़ा डिस्ट्रैक्ट करने वाले, यार पेड भी आजकल महंगे नहीं है, ऑनलाइन में तो यार पाँच सौ सात सौ रुपये शायद कोई भी बच्चा अफोर्ड कर सकता है, और बहुत शानदार कंटेंट मिल जाता है, एक जगह मिल जाता है, आ, पढ़ने में भी आसानी होती है, पीडीएफ साथ में अटैच मिल जाती है, ठीक है। बाकी आपको मर्जी है कि मेरे को पेड नहीं सर, मैं पाँच सौ सात सौ भी अफोर्ड नहीं कर सकता, तो मैंने आपको फ्री के साधन भी बता दिए हैं पढ़ने के लिए। आरडब्ल्यू का ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट पड़ा हुआ है और फ्री में भी बच्चे सेलेक्ट हुए हैं पहले, ठीक है। बुक फॉर प्रैक्टिस सेट, अब देखिए जब भी आप क्लासेस कर रहे हो ऑनलाइन तो ऐसा नहीं है कि बुक नहीं पढ़नी, बुक तब भी पढ़नी है, ठीक है। अब बुक कौन सी पढ़े तो भाई मैं तो वही कहूंगा, क्योंकि हमने तो स्पेशली SSC GD को ध्यान में रख के बनाई है, तो वो बुक भी प्लीज पढ़ लीजिएगा, तो थोड़ा सा ज्यादा फायदा रहेगा। स्पेशली आप देखिए कौन सी बुक, मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि भाई देखिए आप अगर आपकी रीजनिंग कमजोर है, पहली बार पढ़ रहे हैं, तो फिर तो रीजनिंग क्लास और बुक दोनों लेनी पड़ेंगी। अगर आप हिंदी पहली बार पढ़ रहे हैं तो फिर प्रैक्टिस सेट बुक दोनों चीज का काम करने पड़ेंगे। और अगर आप मैथ्स में बिना बुक के चले गए और सिर्फ मैथ्स को क्लास से कर गए तो दिक्कत हो जाएगी। बच्चा यही तो दिक्कत करता है, वो क्लास से कर कर के क्वेश्चन, क्लास से कर कर के कर कर के उसका कभी कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता कि मैं मैथ्स में सही हो भी गया हूं या नहीं। बुक देखता हूं सर होते नहीं, फिर कॉन्फिडेंस लूज।
तो इसलिए कह रहा हूं कि सत्तर में से चाहे पचपन क्वेश्चन हो, पर करना साथ में बुक। बुक से हमेशा कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा अगर आप बुक हल करने लग जाओगे तो। SSC GD की बुक सॉल्व कर लेना जो क्लासेस मैंने बताई हैं उनके साथ, ठीक है। और मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट तब देना जब आपके कोई से तीन सब्जेक्ट बिल्कुल परफेक्ट हो जाएं, कोई से तीन, तो मॉक टेस्ट शुरू कर सकते हो। अब कौन से तीन, देखिए रीजनिंग हिंदी बहुत जल्दी परफेक्ट हो जाएंगे। अब जीएस में अगर कॉन्फिडेंस है तो शुरू कर दीजिए, जीएस में नहीं है और मैथ्स में दोनों में नहीं है कॉन्फिडेंस तो एक बार पहले मैथ्स में कॉन्फिडेंस ले आओ, फिर मॉक टेस्ट शुरू कर दोगे तो फायदा होगा, ठीक है। और मिनी मॉक हम लोग दिसंबर से शुरू करेंगे। बच्चे ये सब कुछ वो बच्चा करता है जो सिलेक्शन लेता है, ये उसका पूरा मैंने आपको चार्ट बता दिया है। किसी भी सिलेक्टेड बच्चे से जो पहले हुआ हो पूछ लेना, इसके अलावा वो कुछ नहीं करता। चाहे वो टॉपर बने, वन रैंक लाए, तब भी वो यही करेगा, चाहे वो किनारे पर सेलेक्ट हो वो भी यही करेगा, ठीक है। और रहने वाला भी यही करता है, उसको भी पता है सब कुछ कि अंकित भाटी ने ये बताया। आप में से भी बहुत करेंगे फिर भी रहेंगे, उसका कारण है क्योंकि आप कंटिन्यू नहीं कर पाओगे। अगर आप कंटिन्यू कर लोगे तो आप भी सेलेक्ट हो जाओगे। चलिए बच्चे, बहुत लंबा वीडियो हो गया, इतना लंबा सोच के नहीं आया था, पर ये सारी बातें आप तक पहुंचानी भी जरूरी थी। चौबीस नवंबर को फॉर्म आ रहे हैं, उस दिन एक डिटेल वीडियो बना दूंगा एज वगैरह सब कुछ को लेकर के, ठीक है। ओके, बाय बाय, नमस्कार, धन्यवाद।